नमस्कार दोस्तों, मैं शिखा आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों आज मैं आप लोगों के लिए एक नई रेसिपी लेकर आई हूँ। इसका नाम है नगेट्स। ये शाम के वक्त खाया जाता है चाय के साथ। तो इसके लिए हमें चाहिए एक गाजर कद्दूकस किया हुआ, थोड़े से गोभी बारीक कटी हुई और एक शिमला मिर्च बारीक कटा हुआ। तो सबसे पहले हम कढ़ाई गर्म करेंगे और इसमें 2 चम्मच हम सरसों का तेल डालेंगे। तेल को अच्छे से पहले गर्म होने देंगे। तेल जब हमारा अच्छे से गर्म हो जाएगा तो यहाँ पर हम 4 से 5 हरी मिर्च बारीक कटा हुआ डालेंगे। इसे पहले हल्का सा भून लेते हैं। इसे हल्का सा भूनने के बाद यहाँ पे हम 1 बड़ा चम्मच कद्दूकस किया हुआ अदरक डालेंगे। इसे भी पहले हम 1-2 मिनट भून कर पका लेते हैं। इसे पकाने के बाद यहाँ पे हम गोभी बारीक कटा हुआ डालेंगे। गोभी डालकर इसे हम थोड़ी देर इसे भून लेंगे पहले, जिससे इसका कच्चापन चला जाए और जो पानी हो वो सूख जाए। तो देखिए थोड़ी देर गोभी भूनने के बाद यहाँ पर हम कद्दूकस किया हुआ गाजर डाल देंगे। इसे भी चलाते हुए थोड़ी देर पहले भून लेते हैं और इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अच्छे से मिक्स करने के बाद यहाँ पे हम शिमला मिर्च बारीक कटा हुआ एक डाल देंगे और इसे भी मिलाते हुए थोड़ी देर हम भून लेंगे, 2 से 3 मिनट। इसे हमें ज़्यादा नहीं भूनना है, बस इसका सब्जी का कच्चापन हमें ख़त्म करना है, इतना ही हमें भूनना है। इसे थोड़ी देर भूनने के बाद यहाँ पर हम 1 छोटी चम्मच काली मिर्च पाउडर डालेंगे, 1 छोटी चम्मच चिली फ्लेक्स डालेंगे और आधा छोटी चम्मच गरम मसाला डालेंगे। इन सभी को भून लेते हैं, मसाले के साथ थोड़ी देर भून लेंगे और यहाँ पे हम स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे। नमक डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और 1 से 2 मिनट और पका लेंगे। यहाँ पे हम 5 से 6 उबले हुए आलू का इस्तेमाल करेंगे। ये छोटे साइज के आलू हैं और इन्हें हम अच्छे से मैश करके इसमें डाल देंगे। ये मैश किया हुआ आलू है। आलू आप यहाँ कम ज़्यादा भी कर सकते हैं, आप कितनी सामग्री का बना रहे हैं उसके अनुसार। और आलू को अच्छे से थोड़ी देर इसमें मिलाकर हम भूनेंगे। आलूओं को अच्छे से भूनने के बाद इसे हम प्लेट में निकाल लेंगे और इसे थोड़ा ठंडा होने देंगे। इसे प्लेट में निकाल कर फैला देंगे। ये थोड़ी ठंडी होने के बाद ये देखिए, यह है चूड़ा जो हो हम जिसे बोलते हैं पोहा, उसका पाउडर हम यहाँ तैयार किए हैं। हमारे यहाँ इसे चूड़ा भी बोलते हैं। तो पोहे को हम मिक्सर जार में डालकर इसका पाउडर तैयार कर लिए हैं। उसे हम यहाँ पे 2 चम्मच आलू के मिश्रण में, सब्जी वाले मिश्रण में डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
पोहे का चूरा डालने से ये होगा कि ये आपस में अच्छे से बंधने लगेगा। और यहाँ पे हम एक बड़ा चम्मच बारीक कटा हुआ अखरोट डालेंगे और उसे भी अच्छे से साथ में मिला लेंगे। तो दोस्तों, पोहे का चूरा आप यहाँ पे डालिएगा तो इसमें बहुत ही अच्छा खस कुरकुरापन आएगा जब हम इसे फ्राई करेंगे। और पोहे का चूरा डालने से ये आपस में अच्छे से बंधने भी लगेगा। यहाँ पर हम 2 बड़े चम्मच मैदा लेंगे, इसमें थोड़ा सा हम नमक डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद यहाँ हम थोड़े थोड़े पानी डालकर इसमें इसका एक पतला घोल तैयार करेंगे। एक साथ पानी नहीं डालेंगे, यहाँ पे हमें थोड़ा थोड़ा पानी डालना है जिससे इसमें गुठलियाँ ना बने और इसे अच्छे से मिलाते जाएंगे। देखिए, इस प्रकार का घोल हमें चाहिए। घोल बनाकर इसे साइड में हम रख देते हैं। और ये मिश्रण भी थोड़ा ठंडा हो चुका है, इसे अपने हाथों से अच्छे से मिला लेंगे। बिल्कुल ऐसा ही मिश्रण हमें चाहिए था। इससे नगेट्स बहुत ही खस्ते बनेंगे, कुरकुरे बनेंगे बिल्कुल। इसे एक जगह इकट्ठा कर लेंगे मिक्स करने के बाद। और मैं अब आप लोगों को दिखाती हूँ कि हमें किस तरह नगेट्स तैयार करना है। देखिए, इस तरह हम आलू के मिश्रण को थोड़ा सा हाथ में ले लेंगे और इसे आप जिस आकार में भी चाहे बना सकते हैं। नगेट्स तो थोड़े टेढ़े मेढ़े ही बनते हैं, इसे बिल्कुल पकौड़े के जैसा नहीं बनाना है हमें, बस कोई भी शेप हम इसे दे सकते हैं। इसी तरह से हम आलू के मिश्रण से, सारे आलू के मिश्रण से हम नगेट्स तैयार कर लेंगे। इसे तैयार करना बिल्कुल भी इजी है दोस्तों, कोई मुश्किल काम नहीं है। देखिए, इस प्रकार हम सारे आलू के मिश्रण से नगेट्स तैयार कर लिए हैं। अब इसे साइड रखते हैं और यहाँ पे हम जो घोल मैदे का तैयार किए थे उसे ले लेंगे। और ये पोहा का पाउडर है, जो पोहे का चूरा हम तैयार किए थे वो है, इसे भी साइड में रखेंगे हम। इससे नगेट्स हमारे बहुत ही क्रिस्पी बनेंगे। यहाँ पे आप ब्रेड का चूरा भी ले सकते हैं, लेकिन मेरे पास अभी ब्रेड नहीं था तो मैं पोहे के चूरे से भी वही काम होगा हमारा। तो एक नगेट्स हम घोल में डालेंगे और उसे अच्छे से कोट करने के बाद उसे निकाल कर यहाँ पोहे के चूरे में डालेंगे और इसे अच्छे से इसमें कोट कर देंगे। जिस प्रकार हम ब्रेड का चूरा लगाते हैं ना दोस्तों, उसी तरह हमें इसे भी इस पे लगाना है। देखिए, इस प्रकार हम इसे लगा लेंगे। एक मैं और आप लोगों को करके दिखा रही हूँ। एक में अगर समझ में ना आए तो आप इसे दोबारा देख सकते हैं। बस इस एक नगेट्स हम घोल में डालेंगे और उसे अच्छे से घोल से कोट करने के बाद उसे निकाल कर यहाँ पे हम ब्रेड के सॉरी पोहे के चूरे में हम डालेंगे। यहाँ पे मैं ब्रेड का इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ, यहाँ पे मैं पोहे का इस्तेमाल कर रही हूँ। तो इस प्रकार हम वेजिटेबल नगेट्स बनाकर तैयार कर लेंगे। यहाँ पर हम यही प्रक्रिया हम दोबारा भी कर सकते हैं दोस्तों। अगर हमें नगेट्स ज़्यादा क्रिस्पी चाहिए तो कोट किया हुआ हम दोबारा इसमें घोल में डालेंगे और एक बार घोल को अच्छे से लगाने के बाद इसे निकाल कर वापस हम पोहे वाले चूरे में डालेंगे। ये आपके ऊपर निर्भर है कि आप इसे दोबारा इस तरह से कोट करना चाहते हैं तो इस प्रकार ये ज़्यादा क्रिस्पी बनेगा और खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगेगा। तो आपकी जैसी मर्जी आप बना सकते हैं। यहाँ पर मैं इसे डबल कोट कर रही हूँ। इस प्रकार हम सारे नगेट्स तैयार कर लेंगे और इसे तलने के लिए पहले कढ़ाई चढ़ाएंगे, उसमें तेल डालकर हम गर्म कर लेंगे। एक छोटा सा टुकड़ा डालकर मैं चेक कर रही हूँ कि तेल हमारा गर्म है कि नहीं। तेल अच्छे से गर्म हो गया है। तो ये तैयार नगेट्स हम इसमें डालेंगे। यहाँ पर आँच को हम मध्यम ही रखेंगे, ज़्यादा तेज़ हमें नहीं रखना है। बिल्कुल हाई में हम गैस के फ्लेम को नहीं रखेंगे, मीडियम रखेंगे और इसे एक एक करके डालते जाएंगे। डालने के बाद इसे थोड़ी देर हम इसी तरह छोड़ देंगे। ज़्यादा धीमा भी अगर आप गैस के फ्लेम को रखेंगे तो ये ज़्यादा तेल अपने में खींच लेगा, इसलिए हमें गैस के फ्लेम को ज़्यादा धीमा भी नहीं रखना है। अब देखिए इसे हम पलट देंगे। इस प्रकार इसे हम उलट पलट कर चारों तरफ से अच्छा गोल्डन होने तक फ्राई कर लेंगे। अब ये हमारा हो चुका है। अब इसे हम एक एक करके निकालते जाएंगे। इसका बहुत ही बढ़िया कलर आ चुका है दोस्तों। इसे हम सारे नगेट्स निकाल लेंगे और इसी प्रकार हम सारे नगेट्स को तलकर तैयार कर लेंगे। ये देखिए बनकर तैयार हो गया है। अब इसे मैं आप लोगों को तोड़कर दिखा रही हूँ। ये देखिए बाहर से जितना खास्ता क्रिस्पी बना है, अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट है दोस्तों। तो ये शाम के वक्त चाय के साथ के लिए बहुत ही बढ़िया नाश्ता है। तो आज की रेसिपी दोस्तों कैसी लगी मेरी, कमेंट करके ज़रूर बताएं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब और मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर करें। धन्यवाद, thank you. मिलते हैं अपने नए वीडियो में। Bye bye.